Hello friends, Aashi Stitching में आपका स्वागत है। आज मैं ब्लाउज back neck design की कटिंग और स्टिचिंग बताने जा रही हूँ। तो देखिए, इसकी कटिंग मैं पहले से ही कर चुकी हूँ, इसका मेजरमेंट मैं आपको बता दे रही हूँ। शोल्डर 5.5 इंच है, लंबाई 15.5 इंच है और देखिए चेस्ट है 40, उसका चौथा भाग और 2 इंच मार्जिन के लिए, फिर कमर का भी चौथा भाग और 2 इंच मार्जिन के लिए। नेक की चौड़ाई मैं 2.5 इंच रखी हूँ और लंबाई मैं 10 इंच रखी हूँ और इस तरीके से मैं नेक का डिज़ाइन में बना रही हूँ। तो इसको कैसे फिनिशिंग के साथ बनाना है ये मैं इस video में बताने वाली हूँ। तो पहले निशान को मैं डार्क कर ले रही हूँ। डार्क करने के बाद देखिए मैं पेपर पेस्टिंग ली हूँ। पेपर पेस्टिंग से बहुत ही फिनिशिंग के साथ नेक बनता है। तो सेम वही डिज़ाइन पेपर पेस्टिंग के ऊपर भी ड्रॉ कर लेना है। तो देखिए इस तरीके से चौड़ाई मैं 2.5 इंच पर मैं निशान लगा रही हूँ, लंबाई 10 इंच पर मैं निशान लगा लूँगी। इस तरीके से नेक की चौड़ाई मैं नीचे से 3 इंच रख रही हूँ और ऊपर से 2.5 इंच है। अब इसको बॉक्स जैसा तैयार कर लेना है और बॉक्स जैसा तैयार करने के बाद हम इसके अंदर डिज़ाइन का शेप देंगे। जैसे मैं ब्लाउज़ पे डिज़ाइन बनाई हूँ, सेम वही डिज़ाइन पेपर पेस्टिंग पर भी ड्रॉ कर लेना है। तो देखिए इस तरीके से मैं यहाँ डिज़ाइन बना ले रही हूँ और उसके बाद से देखिए बाहर के साइड में 1 इंच एक्स्ट्रा लेते हुए मैं एक निशान और लगा ले रही हूँ। अब दोनों निशानों पे कट कर लेना है। अच्छे से फिनिशिंग के साथ हम पेपर पेस्टिंग को कट करेंगे। पेपर पेस्टिंग आप चाहे तो अलग से भी एक कपड़ा लेकर के उस पर पेस्ट कर सकते हैं। मैं यहाँ जो अस्तर वाला कपड़ा है उसी के ऊपर मैं पेस्ट करके आपको बता रही हूँ कि फिनिशिंग के साथ नेक कैसे बनाएंगे। तो देखिए इसको मैं कट कर ली हूँ। अब इसको मैं अस्तर के ऊपर मैं पेस्ट कर लूँगी। आप अलग से अगर कपड़ा लेना चाहते हैं तो अलग से कपड़ा लेकर के उसके ऊपर आप पेस्ट करिएगा। मैं यहाँ जो ब्लाउज़ कटिंग की हूँ उसके अस्तर के ऊपर देखिए मैं इस तरीके से रख रही हूँ, सेंटर से सेंटर मिलाते हुए, और इसी के ऊपर एक बार आयरन कर लेंगे तो ये चिपक जाएगा। तो पहले जो नेक का सेंटर है उसको बीच से फोल्ड कर देना है और दोनों साइड पहले निशान को डार्क कर लेना है। इस तरीके से मैं फोल्ड करके और निशान मैं डार्क कर ले रही हूँ। अब उसके बाद से देखिए इस तरीके से पेपर पेस्टिंग को रखना है। देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, अस्तर वाले के ऊपर इसको रख करके और एक सिलाई हम पेपर पेस्टिंग के सेंटर में हम लगा लेंगे। मैं यहाँ सिलाई लगाना भूल गई हूँ। देखिए तो इस तरीके से मैं पेस्ट करके और फिर मैं यहाँ सिलाई लगा रही हूँ। तो जो मेन कपड़ा है उसको सीधा रखना है और सीधा वाले के ऊपर हम अस्तर वाले कपड़े को रखेंगे। आप पहले अस्तर के ऊपर पेपर पेस्टिंग को रख करके एक सिलाई पहले पेपर पेस्टिंग के ऊपर लगा लीजिएगा, उसके बाद से आप मेन कपड़े के ऊपर इसको रखिएगा। ठीक है, वो सिलाई लगाना मैं भूल गई हूँ तो नहीं लगा रही हूँ। यहाँ मैं पहले पिन से सेट कर ली हूँ। पिन से सेट करने के बाद यहाँ से मैं सिलाई लगाना स्टार्ट कर रही हूँ तो एकदम किनारे किनारे सिलाई लगाना है। पेपर पेस्टिंग के किनारे किनारे सिलाई लगा लेना है। तो इस तरीके से अच्छे से हम कॉर्नर पे सुई को अंदर के साइड करेंगे और फिर कपड़े को इस तरीके से घुमाते हुए हम सिलाई लगाएंगे। फिर कॉर्नर पे हम सुई को अंदर कर लेंगे और फिर ब्लाउज को हम घुमा करके और अच्छे से फिनिशिंग के साथ हम पूरे नेक में सिलाई लगा लेंगे। इस तरीके से देखिए सिलाई लगा लेना है। ये सिलाई लगाने के बाद नीचे मैं कमर पर भी मैं सिलाई लगाऊंगी। इसमें मैं कमर पट्टी नहीं लगाने वाली हूँ, तो नीचे पहले कमर पर सिलाई लगा लेना है ताकि जब मैं पलटूँ तो दोनों फिनिशिंग के साथ पलट जाए, नेक भी और नीचे वाला भी। अगर ये सिलाई हम अभी नहीं लगाते हैं तो बाद में कमर पट्टी लगाना पड़ता है, तो इसलिए मैं ये सिलाई लगा ले रही हूँ। हाफ इंच का मार्जिन रखते हुए मैं पूरे कमर में मैं सिलाई लगा ली हूँ। नीचे का सिलाई लगाने के बाद देखिए अब हम पिन को निकाल लेंगे और निकालने के बाद थोड़ा सा कपड़ा छोड़ते हुए फिर हम नेक के अंदर का जो कपड़ा है उसको हम कट कर लेंगे। थोड़ा सा हम कपड़ा छोड़ते हुए फिर कट करेंगे, एकदम किनारे से कट नहीं करना है। जो सिलाई मैं लगाई हूँ उसके बाद से थोड़ा सा कपड़ा छोड़ते हुए मैं यहाँ कट कर ली हूँ। कट करने के बाद देखिए कॉर्नर पे अच्छे से कट करना है ताकि फिनिशिंग के साथ ही पलट जाए। और कॉर्नर पे कट करने के बाद पूरे नेक में ही छोटा छोटा कट लगा लेना है। कट लगाने से जब हम पलटते हैं तो उसकी फिनिशिंग ज़्यादा अच्छी आती है। उसके बाद से देखिए इस तरीके से मैं इसको पलट ले रही हूँ। अच्छे से फिनिशिंग के साथ पलट लेना है। पलटने के बाद कॉर्नर को अच्छे से निकालते हुए एक बार आयरन कर लेंगे। तो देखिए यहाँ मैं पलट ली हूँ। पलट करके मैं हाथ से ही मैं इसको दबाते हुए मैं प्रेस कर ली हूँ। अब इसके ऊपर मैं एक टॉप स्टिच कर लूँगी। तो एकदम किनारे किनारे सिलाई लगाना है इस तरीके से। देखिए जब ये वाला हम सिलाई लगाएंगे तो यहाँ भी हम कॉर्नर को अच्छे से निकालते हुए और फिर से वहाँ सुई को अंदर के साइड हम करेंगे और फिर कपड़े को घुमाते हुए हम पूरे नेक में फिनिशिंग के साथ सिलाई लगा लेंगे। तो यहाँ मैं पूरे नेक में मैं सिलाई लगा ली हूँ। देखिए इस तरीके से नेक बनाते हैं तो उसकी फिनिशिंग बहुत अच्छी आती है। उसके बाद से नीचे कमर में भी सिलाई लगाना है, तो कमर में भी हम एकदम किनारे किनारे सिलाई लगाएंगे। अस्तर वाले कपड़े को अंदर के साइड करते हुए बाहर के साइड ना दिखे, फिनिशिंग के साथ उसको अंदर के साइड करते जाएंगे और फिर पूरे कमर में सिलाई लगा लेंगे एकदम किनारे किनारे। तो देखिए यहाँ मैं कमर में भी मैं सिलाई लगा ली हूँ। अब हम साइड का सिलाई लगा लेंगे। साइड का सिलाई भी जब हम लगाएंगे तो अच्छे से कपड़े को बराबर करते हुए फिर हम सिलाई लगाएंगे। दोनों हाथ से कपड़े को बराबर करते जाएंगे और फिर हम सिलाई लगा लेंगे। ऊपर के साइड भी सिलाई लगा लेना है, फिर दूसरे वाले साइड भी हम इसी तरीके से सिलाई लगा लेंगे। और ये सिलाई लगाने के बाद जो मेन कपड़ा एक्स्ट्रा दिख रहा है उसको कटिंग करके निकाल देना है।
देखिए यहाँ मैं सिलाई लगा ली हूँ। अब जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको मैं कट कर दूँगी और कट करने के बाद मैं इसमें टक्स का सिलाई लगाना बताऊंगी कि बैक पार्ट में टक्स कैसे लगाते हैं। अच्छे से फिनिशिंग के साथ मैं इसको कट कर ले रही हूँ। तो देखिए कट करने के बाद इसको मैं इस तरीके से मैं फोल्ड कर ले रही हूँ। किनारे से ब्लाउज को हम बीच सेंटर तक फोल्ड कर लेंगे और जो उसके सेंटर में निशान बन रहा है वहाँ फोर इंच का हम निशान लगा लेंगे। लंबाई में फोर इंच का निशान लगाएंगे और फिर दोनों साइड जो निशान लगाई हूँ नीचे से दोनों साइड हमको हाफ हाफ इंच पर एक निशान लगा लेना है। और निशान लगाने के बाद देखिए ऊपर हम इस तरीके से मिला लेंगे और फिर हम ब्लाउज को बीच सेंटर से फोल्ड करके निशान को हम दोनों साइड कर लेंगे और दूसरा वाला जो साइड है उस निशान को हम डार्क कर लेंगे। डार्क करने के बाद देखिए इस तरीके से टक्स का सिलाई लगाना है। तो जब हम सिलाई लगाएंगे तो सिलाई स्टार्टिंग में भी और लास्ट में भी हम डबल कर लेंगे ताकि टक्स का सिलाई बाद में खुले नहीं। तो यहाँ मैं देखिए दोनों साइड के टक्स का सिलाई मैं लगा ली हूँ। अब ये ब्लाउज़ का बैक पार्ट रेडी हो गया है। इसकी नेक बहुत ही फिनिशिंग के साथ बनी है। देखिए आप चाहें तो इसके ऊपर साड़ी से मैच आप कोई भी लेस अटैच कर सकते हैं। लेस लगाने से इसका लुक और ही अच्छा लगेगा। तो आपके पास जो भी लेस है साड़ी से मैच आप लगा सकते हैं। मैं यहाँ लेस अभी नहीं लगा रही हूँ। तो ये ब्लाउज़ का बैक पार्ट रेडी हो गया है। इसकी फ्रंट पार्ट की स्टिचिंग का मैं दूसरा वीडियो बनाऊंगी और इसकी कटिंग का वीडियो मैं पहले ही शेयर कर चुकी हूँ, तो उसका लिंक मैं आपको आई बटन पर दे दूँगी। आपको ये वाला वीडियो कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा। वीडियो देखने के लिए thank you.